हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Annapurna and welcome to my channel. आज हम बनाएंगे एक और tasty, healthy and yummy recipe, biryani, vegetable biryani. But आज हम बनाएंगे बेबी कॉर्न के साथ, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, यम्मी है और इसके हर एक बाइट में आपको डिफरेंट टेस्ट मिलेगा। तो ऐसे टेस्टी, यम्मी, साथ ही साथ Healthy Vegetable Biryani बनाने के लिए यहाँ पे मैंने यूज़ किया है बेबी कॉर्न। ये है बेबी कॉर्न, ये अराउंड ढाई सौ ग्राम है। मैंने इस तरीके के स्मॉल बेबी कॉर्न्स यूज़ किए हैं। आपको मार्केट में जो मिलता है वो लेना है और इस तरीके से कट करना है। इस तरीके से मैंने कट किया, आपको जिस शेप में कट करना है आप उस शेप में कट कर सकते हैं। अभी मैंने बेबी कॉर्न्स कट कर लिए, साथ ही यहाँ पे मैं शिमला मिर्च, कैप्सिकम का यूज़ कर रही हूँ, इन्हें भी कट करना है। अभी मैंने एक बाउल लिया है, मैंने बेबी कॉर्न को पहले ही अच्छे से वॉश कर लिया। उसके बाद मैंने कैप्सिकम को भी, शिमला मिर्च को भी वॉश करके काट लिया है। उसके बाद अभी मैं इसमें डाल रही हूँ मसाले। ये है biryani मसाला, ये इजीली मार्केट में अवेलेबल होता है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप गरम मसाला भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद ये है धनिया पाउडर, ये भी एक बड़ा टीस्पून है। और ये है जीरा पाउडर अराउंड हाफ टी स्पून, कश्मीरी लाल मिर्च हाफ टी स्पून है, हल्दी हाफ टी स्पून है और ये है फ्राइड ऑनियंस। उसके बाद ये है हरा धनिया और पुदीना। पुदीना आपके पास जितना है उतना आप यूज़ कर सकते हैं, हरा धनिया, पुदीना और हरी मिर्च। हरी मिर्च भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। उसके बाद एक टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट और ये है दही। दही अराउंड मैंने वन फोर्थ कप यूज़ किया है। डालकर अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ टी स्पून नमक। नमक डालकर यहाँ पे मैंने ऑयल डाला है, फल्ली का तेल है ये, आप जो ऑयल खाते हैं आप वो ऑयल यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हमें सारी चीज़ों को एकदम अच्छे से मिक्स करना है। अगर आपको वेजिटेबल ड्राई लग रहे हैं तो आप इसमें थोड़ा सा और दही ऐड कर सकते हैं। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ फ्रोज़न मटर, ये अराउंड वन फोर्थ कप है। आप इसमें जो चाहे वो वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं जो आपको पसंद हो, जैसे गोभी है, गाजर है, मशरूम, पनीर, आपके पास जो अवेलेबल है वो, या जो आपको पसंद है वो। अब मैं इसे रख रही हूँ साइड में। और यहाँ पे मैंने एक ग्लास मतलब ढाई सौ ग्राम चावल को अच्छे से वॉश करके भीगने रख दिया है। अभी मैंने एक बर्तन में पानी डाला है। यह है सूखे मसाले। सूखे मसालों में शाही जीरा, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, दालचीनी है और एक फूल चक्र है। और पानी मैंने चार ग्लास लिया है। अब सारे मसाले मैं इसमें डाल रही हूँ। डालकर अभी मैं इसमें डाल रही हूँ तेज़पत्ता। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। नमक हमें थोड़ा ज़्यादा ही डालना है क्योंकि तभी ये चावल में अच्छे से लगेगा, क्योंकि पानी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा है। उसके बाद मैंने इसमें डाला है ऑयल और उसे बॉईल होने रख दिया। और दूसरी तरफ मैंने एक मिट्टी का बर्तन लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ अराउंड दो बड़े टेबलस्पून ऑयल और दो टीस्पून घी। यहाँ पे आप सिर्फ ऑयल या सिर्फ घी का भी यूज़ कर सकते हैं। और मिट्टी के बर्तन में मैं बना रही हूँ, आप जो भी बर्तन में बनाना है उसमें बना सकते हैं। अब जैसे ही ऑयल और घी गर्म हो गया, उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटे प्याज। प्याज डालकर इन्हें हम गोल्डन ब्राउन होते तक अच्छे से फ्राई करेंगे।
आप चाहो तो पहले से फ्राई किए हुए ऑनियंस भी यूज़ कर सकते हैं। ये रेसिपी बनाने में थोड़ा सा टाइम लगता है, बट बनने के बाद ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यम्मी लगेगा। अब ऑनियन फ्राई हो गए हैं, मैं इन्हें निकाल रही हूँ प्लेट में। और इस रेसिपी में जैसे कि मैंने पहले बताया, आप अदर वेजिटेबल्स भी ऐड कर सकते हैं। अभी उसी ऑयल में मैं दो इलायची छोटी वाली, लौंग, एक बड़ी इलायची, तेज़पत्ता और थोड़ा सा जीरा डाली हूँ ताकि राइस और फ्लेवरफुल और टेस्टी लगे। अब मैंने इसको हल्का सा मिक्स किया, उसके बाद मैरिनेट किए हुए बेबी कॉर्न्स मैं इसमें डाल रही हूँ। अगर आपके पास मशरूम है तो आप वो भी इसमें डाल सकते हैं। मशरूम डालने से और ज़्यादा टेस्टी लगता है, बट मेरे पास मशरूम नहीं है इसलिए मैं सिर्फ बेबी कॉर्न का यूज़ कर रही हूँ। और वेजिटेबल्स भी आप अपने पसंद के अनुसार ऐड कर सकते हैं। और हमें इसे अराउंड एक घंटा मैरिनेट करना है, अगर उससे ज़्यादा देर रखोगे तो और अच्छी बात है। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स करके इसे तब तक पकाऊंगी जब तक कि ये अराउंड सेवेंटी परसेंट कुक नहीं होता है और बाकी का थर्टी परसेंट हम राइस के साथ कुक करेंगे। अब मैंने इसको अच्छे से मिक्स किया, मैं इसे ढक के धीमी आंच पर पकने रख दे रही हूँ। अब हम देखते हैं चावल पानी में बॉईल आया है। अब मैं इसमें सोक किए हुए राइस डाल रही हूँ। राइस डालकर इसे हमें एक बार मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसमें मैं नींबू निचोड़ रही हूँ। नींबू की जगह आप चाहो तो विनेगर का भी यूज़ कर सकते हैं, बट नींबू या विनेगर डालने से चावल खिले खिले भी बनते हैं और एकदम कलर भी अच्छा रहता है। अब मैं नींबू निचोड़ दी हूँ। नींबू निचोड़ने के बाद इसे हम लोग तब तक पकाएंगे जब तक कि चावल सेवेंटी परसेंट अच्छे से कुक नहीं हो जाता है। बाकी का हम लोग बेबी कॉर्न के साथ पकाएंगे। अब चावल ऑलमोस्ट अच्छे से पक गए हैं, अच्छे से मीन्स अराउंड सेवेंटी परसेंट तक कुक हो गए हैं। ना ये कच्चे हैं ना ये पूरी तरीके से पके हुए हैं। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे मैं छान लूँगी ताकि आगे ये और पके नहीं। अब मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया। गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे मैं निकाल के डाल रही हूँ छन्नी में। डालने के बाद इसमें जो होल स्पाइसेस है आप उन्हें हटा सकते हैं, चाहो तो रहने भी दे सकते हैं, बट हटाने से ये मुंह में नहीं लगेंगे। अब मैं इसको रख रही हूँ साइड में। अब हम देखते हैं बेबी कॉर्न। बेबी कॉर्न भी अच्छे से पक गए, अच्छे से मैं सेवेंटी परसेंट तक ही इन्हें हमें कुक करना है। ये अच्छे से पक गए हैं। पकने के बाद अब मैं इसमें से आधा जो बेबी कॉर्न है, बेबी कॉर्न का जो मसाला है उसको मैं हटाऊंगी और आधा मैं इसी तरीके से रहने दूंगी। अब मैं इसको निकाल रही हूँ प्लेट में। प्लेट में निकाल कर इसमें हम लोग राइस का एक लेयर बनाएंगे। तो अभी मैंने इसको आधा निकाल कर इसको अच्छे से मैंने इवनली स्प्रेड कर लिया है। उसके बाद मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ फ्राई किए हुए ऑनियन, जिसे हमने फ्राई करके हटा लिया। उसके बाद बारीक कटा हरा धनिया, बारीक कटा पुदीना डालकर अब मैं आधे चावल को इसके ऊपर अच्छे से फैला रही हूँ। आप चाहो तो तीन लेयर भी बना सकते हैं, बट मैं टू ही लेयर्स बना रही हूँ। फिर इसमें मैं डाल रही हूँ बाकी बचा बेबी कॉर्न, जिसका, जिसको हमने निकाल के रख लिया था। डालकर इसको हम लोग अच्छे से फैलाएंगे। फैलाने के बाद फिर सेम उसी तरीके से फ्राई किया हुआ ऑनियन, हरा धनिया, पुदीना, ये सारी चीज़ें हम लोग डालकर फिर इसके ऊपर हम लोग चावल का फाइनल लेयर बना देंगे। आप चाहो तो पूरे चावल को बेबी कॉर्न का जो ग्रेवी है, मसाला हमने बनाया था, उसमें डालकर भी मिक्स कर सकते हैं। वो भी इजी मेथड है, बट मैं एक ट्रेडिशनल वेज dum biryani का प्रोसीजर बता रही हूँ, इसलिए मैं ये स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ। अभी मैंने सारा चीज़ डाल दिया है। डालने के बाद फिर से मैं इसके ऊपर चावल डाल रही हूँ। यहाँ पे मैंने सिंपल रेगुलर राइस का ही यूज़ किया है, मैंने बासमती राइस का यूज़ नहीं किया। आप चाहो तो बासमती राइस भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं घर में जो रेगुलर हम लोग राइस यूज़ करते हैं मैंने उसी का यूज़ किया है। अभी हमारा ये चावल का लेयर भी बन गया है। बनने के बाद अब हम इसके ऊपर डालते हैं बाकी बचे फ्राई किए हुए ऑनियंस। ऑनियन डालकर फिर मैं डाल रही हूँ पुदीना और हरा धनिया डालकर अभी मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ food colour. Food colour completely optional है, आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद दो टीस्पून घी डाल रही हूँ। घी को मैंने हल्का मेल्ट कर लिया है और घी डाल रही हूँ। इस तरीके से घी डालने से टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। अगर आप कम ऑयली खाना चाहते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हो। घी डालकर अब ये है रोज़ वाटर। आप रोज़ वाटर या केवड़ा जल, आपके पास दोनों में से जो भी अवेलेबल है आप वो यूज़ कर सकते हैं या स्किप भी कर सकते हो। डालकर अब इसे दम पे मैं तब तक पकाऊंगी जब तक कि पूरे चावल अच्छे से पक नहीं जाते हैं, बट धीमी आंच पे। अब मैंने ढक्कन निकाल दिया है। निकालने के बाद मैं चेक कर रही हूँ राइस अच्छे से पके हैं या नहीं। राइस एकदम अच्छे से पक गए हैं। अब मैं इसे ढक कर फिर से गैस का फ्लेम ऑफ कर दूंगी और थोड़ी देर मैं इसी तरीके से रहने दूंगी ताकि दम में ये और अच्छे से पक जाए। अब मैं इसे निकाली हूँ। निकालने के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं चावल कितने खिले खिले, कलरफुल और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यम्मी लग रहे हैं। इसे आप सिंपल ऐसे भी खा सकते हो या दही रायता या किसी शोरबा के साथ भी खा सकते हो। सभी के साथ ये बहुत अच्छा लगता है। अब आप भी ज़रूर बनाइए। अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you.